इस वीडियो में हम देखेंगे और बात करेंगे आई लाइफ का एक स्मार्ट कैटेगरी का vacuumcleaner है, robotic vacuumcleaner A nine S. तो उसके अंदर एक स्मार्ट फीचर दिया गया है कि उसको आप अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करके और उस एप्लीकेशन के थ्रू पेयर करके ऑपरेट कर सकते हैं, उसके सारे फीचर ऑपरेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है ILife Robot AS। तो उसको डाउनलोड करने के दो तरीके हैं। एक तो आप उसको प्ले स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं ILife Robot AS, या फिर मशीन के साथ आपको एक पैम्पलेट रिसीव होगा जिस पर एक क्यूआर कोड होगा और उसको स्कैन करके आप डाउनलोड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। वो स्कैन करने के बाद भी ये गूगल प्ले स्टोर पर डायरेक्टली जाएगा। तो उसको डाउनलोड करने के बाद घर में होम राउटर लगा होना चाहिए वाईफाई का, जिसमें इंटरनेट स्पीड 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का होना चाहिए। या फिर अगर राउटर नहीं है कस्टमर के पास और एक फ़ोन ऐसा है जो 24 आवर्स घर में रहता है, तो उसका इंटरनेट ओपन करके और उस फ़ोन को हॉटस्पॉट ओपन करके उसका और उससे आप इंटरनेट शेयर कर सकते हैं दूसरे फ़ोन में, जिसमें आप एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं और जिससे आप इसको ऑपरेट करना चाहते हैं। तो आपको जस्ट क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको ILife Robot AS search करना है और उसको ओपन करना है। तो ये पहला वाला ऐप दिख रहा है आपको, ये वाला ILife Robot AS वाला जो है ये एप्लीकेशन है, वो इसको ओपन करेंगे और इंस्टॉल कर लेंगे। और दूसरा मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको स्कैनर से कैसे इसको स्कैन करना है। अपने फ़ोन के स्कैनर पे जाएंगे, ये स्कैनर है जैसे फ़ोन में, इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर दिखेगा एक, ये इस तरीके से स्कैनर बाहर आ जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो आपको ये सर्च करना है, जो आपने पैम्पलेट रखा हुआ है उसका ये क्यूआर कोड सर्च करेंगे तो ये प्ले स्टोर का लिंक आ जाएगा। गो टू वेबसाइट पे करेंगे तो डायरेक्टली प्ले स्टोर पर चला जाएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये डाउनलोड हो गया एप्लीकेशन, इसको ओपन करना है और इसमें यहाँ पर ये लोकेशन एक्सेस बोल रहा है, तो इसको या तो आप allow all only using while using the app कर सकते हैं या फिर अलाउ ऑल द टाइम भी कर सकते हैं। तो इसको अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पर एक ईमेल आईडी डालना है अपना, जिससे आप रजिस्टर करना चाहते हैं। तो आप वो ईमेल आईडी डालेंगे और ईमेल आईडी डालने के बाद आप गेट वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक कर देंगे।
ईमेल आईडी डालने के बाद आप गेट वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक करेंगे तो वेरिफिकेशन कोड आपका आपकी मेल आईडी पर चला जाएगा जो आपने इसके अंदर डाला है रजिस्टर करने के लिए। आप एप्लीकेशन पर जाएंगे, जो भी मेल आईडी डाला है उसके इनबॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये कोड रिसीव होगा। जैसा कि ये मेरे को कोड रिसीव हुआ है, इसको कॉपी करेंगे और इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। क्विक रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। अभी आपको पासवर्ड डालना है, मिनिमम सिक्स कैरेक्टर का पासवर्ड है। तो पासवर्ड जो होगा, पासवर्ड आप कुछ भी डाल सकते हैं जो आपको डालना है, जस्ट टेक्स्ट डालना है और लेटर्स डालने हैं। आपको स्पेशल कैरेक्टर यूज़ भी कर सकते हैं। तो जो भी पासवर्ड आपको बनाना है वो पासवर्ड इसके अंदर आप बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो आप देखेंगे यहाँ पर डिस्प्ले पर शो हो रहा है एड अ रोबोट। तो अभी आपको क्या करना है, एड अ रोबोट पर ओके क्लिक करना है और इसमें से आपको जो रोबोटिक vacuumcleaner है आपका वो सिलेक्ट करना है। तो इसमें काफ़ी मॉडल्स दिखा रहा है, तीन मॉडल्स हैं, ए नाइन, ए सेवन और ए नाइन एस। तो हमारे पास अभी ए नाइन एस है जिसको हम कनेक्ट करके दिखा रहे उसको क्लिक, क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और जो आपका घर का होम राउटर का वाईफाई है उसका पासवर्ड डालेंगे, जो आपने पासवर्ड घर में वाईफाई का बनाया हुआ है। तो जो भी आपके घर में होम राउटर लगा हुआ है उसका जो भी पासवर्ड है वो डालेंगे। जैसा कि मैं अभी डाल देता हूँ, मैंने पासवर्ड डाल दिया। तो जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है robot can't कनेक्ट to five G WiFi, means five gigahertz का अगर वाईफाई होगा तो ये कनेक्ट नहीं कर पाएगा। तो आपको उसका पासवर्ड डालना है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ के वाईफाई का और नेक्स्ट कर देना है। अभी क्या करना है आपको, जैसा कि यहाँ पर डिस्प्ले पर दिखा देख रहे हैं कि turn on power switch on the side of the main body. तो साइड जो मेन बॉडी है इसकी रोबोटिक vacuumcleaner की, उसकी साइड बॉडी पर एक बटन दिया हुआ है ऑन ऑफ का, तो उसको ऑन करेंगे। उसके बाद ऑन करने के बाद का प्रोसेस क्या है कि जो रोबोटिक vacuumcleaner है उसके ऊपर एक स्टार्ट बटन है, उसको प्रेस करके रखना है। जब वो ऑन हो जाएगा उसके बाद, तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको कैसे ऑन करना है उसको। ये देख रहे हैं आप, ये ए नाइन एस मॉडल है हमारे पास। तो इसको ये साइड में इधर बटन है ऑन ऑफ का, इसको ऑन करना है। तो अभी ये ऑन हो गया है। जब ये ऑन हो जाएगा तो ये इस वाले बटन को आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। जब इसको प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे एक बीप साउंड आएगा
Start Wi-Fi pairing.
और ये बोलेगा स्टार्ट वाईफाई पेयरिंग, और वाईफाई का सिंबल ग्लो होने लगेगा। तो आपको वापस एप्लीकेशन के अंदर जाना है और robot is already switch on पर क्लिक करना है।
उसके बाद नेक्स्ट क्लिक करना है आपको। तो जैसा मैंने आपको बताया कि आपने वो प्रोसेस कर लिया है तो आपको ये सिलेक्ट करना है स्टार्ट वाईफाई पेयरिंग मोड और नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पर ऊपर सेटिंग वाला ऑप्शन दिखा रहा है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये वाईफाई की सेटिंग में जाएगा। तो जैसा आपने पेयरिंग प्रोसेस ओपन कर दिया है तो ये रोबोट सत्रह अट्ठा अड़तीस इसका वाईफाई दिखा रहा है मशीन का, इसको कनेक्ट कर लेंगे। कनेक्ट करने के बाद बैक आ जाएंगे एप्लीकेशन के अंदर। तो अभी ये पेयरिंग प्रोसेस में चला गया है, पेयर हो रहा है अभी ये। तो ये एक मैसेज आएगा डिस्प्ले पर, उसको कीप कर देंगे क्योंकि वो इनके अंदर इंटरनेट एक्सेस नहीं होता।
Pairing finish.
Robotic vacuumcleaner बोलेगा भी कि पेयरिंग फिनिश हो गया है। तो जब ये कनेक्ट हो जाएगा, यहाँ पर नाम डालना है आपको, जो भी आप नाम डालना चाहते हैं। जैसे कि ये ए नाइन एस है मेरे पास, तो मैंने इसका नाम ए नाइन एस ही रहने दिया और इसको कंप्लीट कर दिया। अब ये दिखाएगा ऑनलाइन स्टेटस, तो अभी ये ऑनलाइन है, इसको क्लिक करेंगे और उसको आप ऑपरेट कर सकते हैं अभी। तो इसमें फीचर क्या-क्या दिखाएगा, ये बैटरी स्टेटस दिखा रहा है देखिए, और अभी ये स्टेट स्टैंड बाय पर दिखा रहा है। जब चल रहा होगा तो यहाँ पर दिखाएगा चल रहा है ये। और ये, ये लोकेशन जो है इसमें एरिया दिखाता है, कितना एरिया ये क्लीन कर दिया है इसने। और इसके अंदर और भी ऑप्शन है, यहाँ पर जो भी रिमोट पे फीचर है वो भी आप देख सकते हैं, स्केड्यूल है। और
आप इस ILife Robot AS application के अंदर जो रोबोट, रोबोट vacuumcleaner के पार्ट्स हैं उनका कंजप्शन भी देख सकते हैं। सपोज ब्रश का चेक कर सकते हैं आप, मैन ब्रश का चेक कर सकते हैं और फिल्टर का चेक कर सकते हैं। कंजप्शन मीन्स कि कितना परसेंट आप इसको यूज कर चुके हैं और कितना परसेंट इसका लाइफ बचा है। तो सपोज इसका लाइफ एंड हो जाता है, 0% पे 5% पे आ जाता है, तो आपको ये चेंज करना होगा। और जब दूसरा पार्ट आप लगा देंगे उसके बाद आपको उस पार्ट के ऊपर टैप करके रखना है और उसको रीसेट कर देना है, तो दूसरा पार्ट आपको चेंज करना पड़ेगा। इसके अंदर और भी चीजें आप चेक कर सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके अंदर और भी फीचर्स हैं। और यहाँ पर आप अगर देखेंगे फीचर्स के अंदर तो इसमें आप वाटर लेवल चेक कर सकते हैं कि आपका जो वाटर लेवल है मोपिंग के टाइम का किस ची-, किस पर सेट है, स्टैंडर्ड पर है, स्ट्रॉन्ग पर है या फिर जेंटल पर है। तो अगर आप जेंटल पर लगाएंगे तो वाटर का कंजप्शन कम होगा आपका और 2500 स्क्वायर फीट वो कवर कर लेता है। उसके बाद इसमें आप चेक कर सकते हैं जो, उम, शेड्यूल है कि आपको कब रोबोटिक vacuumcleaner का क्लीनिंग स्टार्ट करना है। तो आप 7 डेज का इसमें सेट कर सकते हैं, शेड्यूल, शेड्यूल कर सकते हैं क्लीनिंग को। प्लस ये जो मैक्स मोड आप देख पा रहे हैं मीन्स वैक्यूम का स्पीड भी फास्ट कर सकते हैं।